हेलो दोस्तों, मैं अर्पण। आज मैं आप लोगों को EDELWEISS MOBILE TRADER app के विदाउट लॉगिन आप क्या-क्या चीज़ इस्तेमाल कर सकते हो और क्या-क्या चीज़ का फीचर्स आप यूज़ कर पाओगे वो मैं आप दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे जाना पड़ेगा। प्ले स्टोर पे जाके अगर आप EDELWEISS मोबाइल ऐप अगर आप लिखोगे तो आपको ये पेज आएगा। तो हालाँकि अगर आप देख पाओगे कि EDELWEISS मोबाइल ऐप का रेटिंग जो है वो 4.3 स्टार रेटिंग है। तो ये देखा गया है कि आज के दिन पे जितने भी मोबाइल ऐप है उसमें से काफ़ी अच्छा, काफ़ी यूज़र फ्रेंडली और विदाउट लॉगिन काफ़ी फीचर्स यहाँ पे मिलते हैं और जो ट्रेड करने के लिए काफ़ी आसान होते हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या-क्या फीचर्स और क्या-क्या चीज़ें हम लोग विदाउट लॉगिन, अगर आपका अकाउंट नहीं भी है तो हम लोग क्या-क्या चीज़ यहाँ से इस्तेमाल कर पाएंगे। चलिए, तो पहले मोबाइल ऐप खोलने के बाद आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो मेरा जैसे कि पहले से इंस्टॉल है तो मैं यहाँ से ये ओपन किया। तो जैसे मैं ये ऐप ओपन किया, ये जो पहला पेज आया ये डैशबोर्ड है आपका। आप हालांकि देख पाओगे कि डैशबोर्ड में अभी मुझे सेंसेक्स और निफ्टी आपका दिख रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे हम लोग चालू करेंगे कि ये बुल के साथ। तो अगर हम लोग ये बुल को यहाँ से ड्रैग डाउन किए, ठीक है, तो हम लोगों को बहुत सारे फीचर्स यहाँ पे दिख रहे हैं। तो मैं पहले ही आपको यहाँ पे बोला था कि आज हम लोग विदाउट लॉगिन के बारे में ही बात करेंगे और विदाउट लॉगिन क्या-क्या फीचर्स है वो बात करेंगे। तो अगर आप देख पाओगे कि मैंने अभी तक लॉगिन नहीं किया है और मैंने यहाँ पे कोई अकाउंट भी मेरा अभी तक यहाँ पे नहीं है। तो हम लोग यहाँ पे सबसे पहले चालू कर रहे हैं यहाँ पे बुल को ड्रैग डाउन करके। ड्रैग डाउन करने के बाद हम लोगों को क्या दिख रहा है, सेंसेक्स, निफ्टी, निफ्टी नेक्स्ट 50 और एसजीएक्स निफ्टी के <clears throat> कितना क्या चल रहा है उसका। तो यहाँ पे हम लोग जो कस्टमाइज यहाँ पे ऑप्शन है ब्लू कलर का, अगर हम लोग उसको क्लिक करेंगे यहाँ पे तो हम लोग और ज़्यादा इंडेक्सेस जो हैं उसको हम लोग ऐड कर पाएंगे। तो एट ए टाइम चार ही इंडेक्स आप ऐड कर पाओगे। तो मुझे अगर यहाँ पे नेक्स्ट निफ्टी नेक्स्ट 50 नहीं चाहिए तो मैं यहाँ पे डिलीट के ऑप्शन क्लिक कर सकता हूँ और उसके जगह पे कोई भी, कोई भी इंडेक्स में सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो सपोज मैं सिलेक्ट किया यहाँ पे यूएसडी, करने के बाद आपको यहाँ पे सेव चेंज का जो बटन है वो आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो जैसे मैंने क्लिक किया, अभी अगर मैं ड्रैग डाउन करूँगा तो आपको दिख जाएगा कि निफ्टी नेक्स्ट 50 जो था वो हट गया, उसके जगह यूएसडी जो है वो आ गया। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर्स है कि मैं अपने हिसाब से चार जो डैशबोर्ड के जो ऑप्शंस है, चार जो इंडेक्सेस है, अपने जो मैं जो हमेशा देखना पसंद करूँगा वो मैं यहाँ से डायरेक्टली ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देख पाओगे कि एक तरफ टी करके एक ऑप्शन है, जो येलो मार्क के अंदर व्हाइट कलर के लिखा हुआ हुआ है और एक साइड पे आपका EDELWEISS का लोगो है। तो दोनों साइड के जो दोनों ऑप्शन है तो दोनों अलग-अलग फीचर्स के साथ है। जो टी वाले ऑप्शन है, मतलब राइट हैंड साइड कॉर्नर पे अगर आप ये वाला जो ऑप्शन है, ये विदाउट लॉगिन के बाद, मतलब आपका अकाउंट होना चाहिए और आप लॉगिन करने के बाद के फीचर्स हैं। और लेफ्ट हैंड साइड में जो ऑप्शन है, अगर आप वहाँ पे क्लिक करोगे तो अगर आपको दिखेगा वहाँ पे कि आपका विदाउट लॉगिन क्या-क्या फीचर्स हम लोग यूज़ कर पाएंगे। तो चलिए हम लोग वहाँ से शुरू करते हैं, ठीक है। तो पहला अगर आप लोगों ने देख लिया कि डैशबोर्ड पे हम लोगों का ये चार ऑप्शन आ गया। तो इसके बाद नीचे यहाँ पे एक वाइट कलर का एक सर्च ऑप्शन दिया गया है। ये सर्च ऑप्शन में अगर आप क्लिक करोगे तो आपको ये वाला पेज खुलेगा, जहाँ से आप कोई भी स्टॉक के बारे में इंफॉर्मेशन या उसकी डिटेलिंग आपको मिल जाएगा। और आप सिर्फ इक्विटी नहीं, आप चाहो तो यहाँ से equity, mutual fund, index, index option, stock futures, currency futures, currency options, commodity futures और इंडाइसेस के डिटेल्स भी अगर आप आपको मिल जाएगा। तो सपोज मैंने यहाँ पे, अ, स्टॉक में कोई भी, कोई भी एक स्टॉक यहाँ पे सपोज मैंने लिया, सपोज मैंने यहाँ पे टाटा स्टील का, यहाँ पे मैंने टाटा का मैंने यहाँ पे लिखा, तो टाटा स्टील जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो टाटा स्टील के बारे में यहाँ पे पूरे डिटेल्स आ गए। इसके ओवरव्यूज़ क्या है, हाई लो ओपन क्या है, उसके नीचे टेक्निकल टूल्स क्या है और उसके नीचे स्वॉट एनालिसिस क्या है, उसके ऑप्शन चेन और ये स्मॉल केस करके एक ऑप्शन। तो धीरे-धीरे हम लोग सभी चीज़ों पे आएंगे, क्या-क्या चीज़ें हम लोग इस्तेमाल कर पाते हैं। तो चलिए हम लोग, अ, <clears throat> home पे वापस आ जाते हैं यहाँ पे, और लेफ्ट हैंड साइड में विदाउट लॉगिन क्या-क्या फीचर्स EDELWEISS दे रहा है उसके ऊपर हम लोग बात करते हैं। तो क्लिक करने के बाद पहला जो ऑप्शन हम लोगों को वॉच मार्केट के अंदर दिख रहा है वो है इक्विटी मार्केट, इक्विटी। तो इक्विटी में क्लिक करने के बाद अपने को सबसे पहला आ रहा है overview tab. So overview tab में आप दिख रहा है, आप दिख रहा होगा आप लोगों को कि Sensex, Nifty USD, Nifty bank, Nifty 100 या आपका निफ्टी जो स्मॉल 100 है उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल्स, और उसके नीचे आ रहे होंगे आपके एडवांस और डिक्लाइन। तो एडवांस डिक्लाइन में आपको दिख रहा होगा कि एडवांस जितने हैं एनएसई में 1041 और डिक्लाइन जो है 607। अब इसमें कितने कौन से कौन से स्टॉक एडवांस में है और कौन से कौन से स्टॉक डिक्लाइन में है वो जानने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। अगर आप क्लिक करोगे तो इंडेक्स में एनएसई में आप देख लो कि टोटल इंडेक्स वाइज आपको कौन से कौन से और कितने <clears throat> stock जो है वो एडवांस और डिक्लाइन में है वो आपको मिल जाएगा। सेम अगर आपको बीएसई में देखना है तो यहाँ पे आप क्लिक करके ये बीएसई भी कर सकते हो आप, ठीक है।
इसके बाद आपको आ जाता है मार्केट कमेंट्री। तो मार्केट कमेंट्री में अगर मैं क्लिक करता हूँ तो आपको लाइव न्यूज़ेस जो हैं, जो कमेंट्री है, वो आपको मिल जाएगा। जैसे कि फिफ्थ में, मतलब आज आठ बजे का अगर आपका कोई न्यूज़ जो है वो यूएस क्रूड ऑयल के ऊपर है, उसका डेटा किया गया है। उससे पहले अठारह बज के फोर्टी एट में आपका महाराष्ट्र सीएम उद्धव ठाकरे जी ने आपका जो एड्रेस <clears throat> किया है उसके बारे में है। उसके बाद एफ टू के सेल है, मतलब ये आपके लाइव जो न्यूज़ फीड्स है ना वो आपको यहाँ पे शो होते रहेंगे। उसके बाद आ जाते हैं आपके सेक्टर परफॉर्मेंस, जैसे जैसे सेक्टर्स के हैं उसके डिटेल्स परफॉर्मेंस जो है आपका वहाँ पे यहाँ पे मिल जाएगा आपका सेक्टर वाइज कैसा कैसा परफॉर्मेंस है। और आप चाहो तो ये फॉर द डे भी कर सकते हो, वीक भी कर सकते हो, मंथ भी कर सकते हो, ईयर भी कर सकते हो, ठीक है। तो फॉर द डे में अगर मैं निफ्टी फार्मा का देखता हूँ जो कि बढ़त मिला है 4.12% का, अगर मैं वहाँ पे क्लिक करता हूँ तो कौन से कौन से क्या क्या चीज़ें हैं, डिटेल्स हैं, उसके आप लोग को मिल जाएगा। जिसमें अगर आप देखोगे कि एल्केम है, ऑरो फार्मा है, बायोकॉन है, कैडिलैक हेल्थ केयर है, ये सब स्टॉक्स जो हैं जो मेजर कंट्रीब्यूटर्स है निफ्टी फार्मा के आज के दिन पे ग्रोथ का, ठीक है। सेम आप अगर आप कोई भी बैंक में जाओ, निफ्टी पीओसी बैंक में जाओ, निफ्टी मेटल पे जाओ, आपको वहाँ पे ये मिलता रहेगा, okay. Next F I R device के जो फ्लोज हैं आप वो भी चेक कर सकते हो। इसमें F I cash, D Y cash जो है उसमें भी अगर आप चाहो तो उसमें देख सकते हो, डेली, मंथली, ईयरली वाइज। ये डेली वाइज है डी आई कैश का, आप डी एफ टू कैश का भी यहाँ से चेक कर सकते हो आप। आप एफ टू फ्यूचर्स का भी चेक कर सकते हो, आप मंथली वाइज भी चेक कर सकते हो, आप ईयरली वाइज भी चेक कर सकते हो आप, जिसमें आपको काफ़ी अच्छा इन्फॉर्मेटिव डेटा भी आपको यहाँ पे मिलना चालू हो जाएगा, ठीक है। ये थे आपके ओवरऑल ओवरव्यू। आप इसके बाद जो टैब आता है मार्केट स्टैट्स, मार्केट स्टैट्स में अगर आप जैसे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे स्टार्टिंग में दिख रहा होगा निफ्टी 500 एनएससी के तक अंदर, आप यहाँ पे चाहो तो बीएससी भी कर सकते हो। तो निफ्टी 500 चाहिए या आपको निफ्टी 50 चाहिए या कोई भी की इंडाइसेस अगर आपको चाहिए तो आप वहाँ पे वो सिलेक्ट कर सकते हो। स्पेशली सेक्टर के वाइज चाहिए तो सेक्टर भी आप सिलेक्ट कर सकते हो, उसके बाद भी आप अपना इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। तो जैसे कि निफ्टी 500 ऑलरेडी है, निफ्टी 500 करने के बाद मुझे फॉर द डे भी अगर मुझे देखना है तो यहाँ पे भी आप for the day, week, monthly और ईयरली चेक कर पाओगे। तो कौन सा कौन सा स्टॉक टॉप गेनर पे था, कौन सा कौन सा टॉप लूजर पे था, मोस्ट एक्टिव कौन सा था, 52 वीक हाई कौन सा था आज, 52 वीक लो कौन सा है, वॉल्यूम वर्सेस कौन से हैं, उसके डिटेल स्टॉक्स मुझे यहाँ पे मिल जाएंगे। तो सपोज अगर मुझे यहाँ से लुपिन दिख रहा है और लुपिन के बारे में डिटेल पे जानना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा, ठीक है।
जो भी फीचर्स मैं अभी बात कर रहा हूँ या जो भी फीचर्स मैं दिख रहा हूँ वो विदाउट लॉगिन है। अगर आपका यहाँ पे लॉगिन है और अगर आपको यहाँ पे मिल रहा है तो डायरेक्टली अगर आप टी है, टी पे क्लिक करोगे तो वो आप बाई कर पाओगे, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन भी आ गया tap to T rate instantly, ठीक है। सेम विथ कोई भी स्टॉक में अगर आप क्लिक करोगे तो आपको मिल जाएगा। उसके बाद ऑप्शन आता है आपका मार्केट मैप। मार्केट मैप में भी आपका सेम तरीके से है कि मैप वाइज आपको दिख जाता है कि कौन से कौन से चीज़ स्टॉक जो है कौन सा कितना परसेंटेज ऑफ मूवमेंट पे पे है। यहाँ पे भी आप Nifty 50, Nifty 500, small cap 100 में चेंज करके अपना काम कर सकते हो और वो देख सकता है आपको, ठीक है। और इसमें भी आपको पूरे डिटेल्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे और इसमें स्टॉक की डिटेल्स भी अगर आपको चाहिए वो भी आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो मतलब इसका मतलब ये है कि अगर आप एक ट्रेडर हो या आप आ, मार्केट के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए होगा आपको या कोई भी चीज़ चाहिए होगा आपको, तो विदाउट अकाउंट भी आप ये सब इंफॉर्मेशन को लेके काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल आपका हो सकता है और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव भी रहेगा। तो आपको कोई भी चीज़ों के बारे में इन डेप्थ नॉलेज भी आपको रहेगा। उसके बाद इवेंट करके जो टैब है, आप इवेंट वाला टैब जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है और काफ़ी ज़्यादा मायने भी रखता है कि कॉर्पोरेट एक्शंस कौन से कौन से हैं आज के दिन पे वो मिल जाएगा। इस वीक पे अगर कौन से कौन से डिविडेंड में, स्प्लिट पे, ये आपको यहाँ पे डिटेल्स पे इंफॉर्मेशन मिल जाता है। तो एट ए ग्लांस हम लोगों को कहीं पे अलग जाना नहीं पड़ेगा, एक ही जगह पे हम लोगों को सब मिल जाएगा। सेम विथ रिजल्ट कैलेंडर, आप रिजल्ट कैलेंडर पे <clears throat> अगर आप देखोगे ये वीक पे इतने सारे स्टॉक के रिजल्ट हैं। आपको फॉर the day देखना था तो फॉर the day भी आप देख सकते हो, आपको नेक्स्ट वीक के बारे में देखना है तो नेक्स्ट वीक के बारे में भी अगर आप देख सकते हो। तो <clears throat> as a सम आपको पूरा डिटेल इंफॉर्मेशन कोई भी इवेंट्स का आपको यहाँ से मिल जाएगा। उसके बाद इंडाइसेस टैब है। इंडाइसेस टैब में आपको की इंडाइसेस जो हैं उसको एट ए ग्लांस आपको देखने को मौका मिल जाएगा, एनएससी का हो या बीएससी का हो, ठीक है। वह for the day, week, month और ईयरली हर ऑप्शन पे ये दिया गया है, उसके बारे पे आप चाहो तो वो कर सकते हो, ठीक है। अल्फ़ाबेटिकली हो, एल टी पी वाइज हो, परसेंटेज चेंज के हिसाब से हो, तो आप उसको सॉर्ट भी कर सकते हो। देखिए मैंने अल्फ़ाबेटिकली किया तो अल्फ़ाबेटिकली यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब अभी फिल्टर ऑप्शन पे जाके अगर मैं इसको एल टी पी के हिसाब से करूँगा तो वो एल टी पी के हिसाब से हो जाएगा। अभी वो परसेंटेज चेंज के हिसाब से करूँगा तो परसेंटेज चेंज के हिसाब से आ जाएगा। तो जैसे जैसे आपको हाँ, चाहिए होगा आप अपने हिसाब से फिल्टर कर सकते हो, करके आपका यहाँ पे काम हो जाएगा। उसके बाद है आईपीओ परफॉर्मेंस, जितने भी नए आईपीओ आपके आए हैं उसके परफॉर्मेंस एट ए ग्लांस आपको मिल जाएगा। तो कोई भी आईपीओ में शायद अगर आप अप्लाई करके रखे हो या आपको नहीं मिला है, आपको ट्रैक करना है पिछले कुछ दिनों पे जितने भी आईपीओज आए हैं, आपको एट ए ग्लांस आपको यहाँ पे वो देखने को मिल जाएगा। उसके बाद है टैब आपका इकोनॉमी करके।
इकोनॉमी टैब जो है आपका, इकोनॉमिक टैब में आपको इकोनॉमी के जितने भी इंपॉर्टेंट डेटा होते हैं, जैसे सी आर आर हो गया, आई I P हो गया, रिवर्स रेपो हो गया, एस एल आर हो गया, रेपो रेट हो गया, ये आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ से भी आप इकोनॉमिकल डेटा भी कलेक्ट कर पाओगे। ठीक है, तो ये था आपका इक्विटी टैब, जहाँ से आप इक्विटी मार्केट रिलेटेड आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, कुछ भी डिटेल्स चाहिए, उसके स्टॉक के बारे में डिटेल्स चाहिए, तो वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। इसके लिए आपको कहीं पे अलग से जाना नहीं पड़ेगा। इसके बाद जो आपका ऑप्शन आता है वो है डेरिवेटिव। डेरिवेटिव जो काफ़ी मायने रखता है एक शेयर मार्केट पे, इन्वेस्टमेंट के दौर पे और आपका एज ए वॉच के दौर पे। तो अगर जैसे मैं डेरिवेटिव क्लिक किया वहाँ पे तो आपको ओवरव्यू आ गया। ओवरव्यू में आप देख सकते हो कि निफ्टी, बैंक निफ्टी, यूएसडीआईएन और इंडिया विक्स जो है, विक्स काफ़ी <clears throat> बहुत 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 इंफॉर्मेशन और बहुत इंपॉर्टेंट टूल है, स्पेशली ऑन डेरिवेटिव्स में जो लोग ट्रेड करते हैं उन लोगों के लिए। वो फीचर्स और डिटेल्स जो है वो आपको एट ए टाइम मिल जाएगा। यहाँ पे आप देखोगे कि इन, इन्फी का जो है, यहाँ पे आपका स्पॉट के प्राइस क्या चल रहा है, पीसी रेशियो मतलब पुट कॉल रेशियो क्या है वो भी आपको चल जाएगा, प्रीमियम और डिस्काउंट कितना जो है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। मतलब आपको अलग से पीसी रेशियो के लिए अलग से कहीं पे आपको जाना नहीं पड़ेगा और स्पॉट में क्या चल रहा है आपको अलग से देखने के लिए कहीं पे क्लिक नहीं करना पड़ेगा। प्रीमियम और डिस्काउंट भी अलग से कितना है वो आपको कैलकुलेट नहीं करना पड़ेगा, वो आपको एक ही जगह पे मिल जा रहा है। उसके बाद अगर आप देखोगे ओवरव्यू के बाद F N O activity, F N O activity में अगर <clears throat> अगर आप देखोगे तो नॉर्मली जो है वो आपका ट्वेंटी सेवेंथ मई two thousand twenty one पे, उसके हिसाब से अगर मैं देखूंगा आपका जो है <clears throat> expiry है इस महीने का, उस हिसाब से अगर मैं देखूंगा ट्वेंटी सेवन मई के हिसाब से, तो टॉप गेनर्स जो है और टॉप लूजर्स जो है, मोस्ट एक्टिव जो है स्टॉक फ्यूचर्स ऑप्शंस में भी मोस्ट एक्टिव जो है वो आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। ठीक है, आप ऑप्शन चेन भी यहाँ से देख सकते हो सिक्स ऑफ मई का, जो six of May I think कल है, कल का जो एक्सपायरी है उसमें निफ्टी हो, आप निफ्टी है यहाँ पे, आप यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे आप क्लिक करके चेंज भी कर सकते हो, निफ्टी, बैंक निफ्टी कुछ भी ऑप्शन आप लगा सकते हो। तो निफ्टी का भी अगर मैं यहाँ पे लगाऊँ सिक्स मई का, ठीक है, तो आपको यहाँ पे ये दिख जाएगा। ये लिस्ट वाइज आपको चाहिए तो लिस्ट वाइज मिल जाएगा, आपको ऑल स्ट्राइक प्राइजेस चाहिए तो ऑल स्ट्राइक प्राइजेस के आपको मिल जाएंगे। ग्राफ चाहिए तो आपको ग्राफ वाइज, पीसीआर इसमें ऐड करना है तो पीसीआर भी आप ऐड करके, ओआई चेंजेस भी, ऑप्शन पेन भी आपको, वोलेटिलिटी स्क्यू भी आपको दिख जाएगा। ठीक है, कस्टम चार्ट चाहिए तो आप यहाँ पे अपना कस्टम <clears throat> भी कर सकते हो आप।
कस्टम भी अगर आप चाहो तो आप कस्टम भी टाइम कर सकते हो। आप यहाँ पे मिनट के हिसाब से, आवरली हिसाब से भी आप चेंज कर सकते हो, जिसमें आपको काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स डेटा आपको यहाँ पे मिलना चालू हो जाएगा, ठीक है। अभी अगर आप इसमें से डायरेक्टली ट्रेड करना चाहोगे, सपोज मैं अगर देख लूँ चौदह हज़ार आठ सौ है, चौदह हज़ार आठ सौ में अगर मुझे यहाँ पे पुट में किसी में बाई या कॉल पे बाई करना है तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली क्लिक कर सकता हूँ। क्लिक करने के बाद मैं डायरेक्टली यहाँ पे ट्रेड प्लेस करूँगा, टी प्लेस करूँगा, तो ये यहाँ पे ट्रेड हो जाएगा अगर मेरा यहाँ पे अकाउंट है तो, ठीक है, ओके। इसके बाद हम लोग चलते हैं ओपन इंटरेस्ट एनालिसिस वाले टैब में। ओपन इंटरेस्ट एनालिसिस वाले टैब जो है वो टैब में अगर हम क्लिक करेंगे तो वहाँ पे अपने को दिख जाएगा कि लॉन्ग बिल्डअप कौन सा है, शॉर्ट बिल्डअप कौन सा है, लॉन्ग अनवाइंडिंग कौन सा है, शॉर्ट कवरिंग कौन सा है, कौन से कौन से स्टॉक है, क्या है, इसमें अपने को मिल जाएगा। और इसके हिसाब से भी हम लोग अपना एनालिसिस कर सकते हैं। रोल ओवर टैब है, इसके बाद रोल ओवर टैब में Nifty, bank Nifty, highest roll over कौन से कौन से स्टॉक में क्या हुआ है, इसका डिटेल्स डेटा भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये एक ऐसा इंफॉर्मेशन बेस्ड एक, आ, एक टैब बनाया गया है, एक, एक ऐसा ऐप बनाया गया है यहाँ पे कि जिसको भी जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो बहुत ज़्यादा या बहुत बहुत अच्छे तरीके से प्लेस किया गया है। ऐसे, ऐसे बहुत सारी चीज़ें रहते हैं जिसमें अगर आप ऐप रहता है कि आप बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव तो होता है बट यूज़र फ्रेंडली होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये काफ़ी यूज़र फ्रेंडली है, आपको एक एक क्लिक में एक एक चीज़ों का जो इजी एक लेमन एक नॉर्मल इंसान बात करता है उसके हिसाब से ये प्लेसेस हैं, तो आपको काफ़ी आसानी होगा कोई भी ऑप्शन आपको ढूंढ के काम करने के लिए, ठीक है। तो हम लोगों ने अभी तक क्या-क्या देखा, हम लोगों ने यहाँ पे <clears throat> ड्रैग डाउन करने के बाद हम लोगों ने यहाँ पे क्या-क्या हम लोग यहाँ पे डैशबोर्ड में इंडाइसेस हैं उसका कैलकुलेशन कर सकते हैं हम लोग। <coughs> सॉरी, उसके बाद हम लोग यहाँ से चेक कर सकते हैं कि विदाउट लॉगिन हम लोग यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है वहाँ पे हम लोग इक्विटी टैब देखें, हम लोग डेरिवेटिव टैब देखें। इसके बाद कमोडिटी टैब है आपका, कमोडिटी टैब में भी आपका गोल्ड, सिल्वर, क्रूड जो है उसके पोजीशंस का डिटेल्स दे सकते हैं, उसके स्टैट्स भी जो है <clears throat> एम सी एक्स के हिसाब से हम लोग देख सकते हैं। यहाँ पे एन सी डी एक्स चाहिए तो एन सी डी एक्स का भी हम लोग यहाँ पे डिटेल्स मिल जाएगा। यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट एनालिसिस इसका भी सेम है आपका, एम सी एक्स और एन सी डी एक्स के हिसाब से लॉन्ग बिल्डअप जो है, शॉर्ट बिल्डअप जो है आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। तो एट ए टाइम आपको इक्विटी, डेरिवेटिव, कमोडिटी तीनों मिल गया। उसके बाद आपका है म्यूचुअल फंड। म्यूचुअल फंड वाला ऑप्शंस में पहला टैब आता है रिकमेंडेशन। नॉर्मली <clears throat> हम लोग का जो रिकमेंडेशन रहते हैं म्यूचुअल फंड में, अगर आप लार्ज कैप टैब में क्लिक करोगे तो लार्ज कैप में इतने सारे रिकमेंडेशन है अपने। आप यहाँ से मल्टी कैप हो गया, यहाँ से आपका मिड कैप हो गया, हाइब्रिड फंड हो गया, तो जितने भी रिकमेंडेशन है वो हम लोग यहाँ से चेक कर पाएंगे, ठीक है। अगर कोई ऑर्डर है, आपका ऑर्डर बुक है, तो आप यहाँ पे लॉगिन करके अपना order book, S I P book, holdings ये सब आप चेक कर पाओगे म्यूचुअल फंड के तौर पे।
वॉच मार्केट के बाद आता है प्राइमरी मार्केट। जैसे कि हम लोगों को मालूम है कि कैपिटल मार्केट को दो तरीके से भाग किया जाता है, एक प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट। तो हम लोग अभी तक जो मार्केट के बारे में बात कर रहे थे वो थे सेकेंडरी मार्केट। अभी आता है आपका प्राइमरी मार्केट। तो प्राइमरी मार्केट में बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत क्रूशियल चीज़ जो है ये है आईपीओ। हम लोग हमेशा आईपीओ के अप्लाई के लिए ढूंढते हैं कहाँ से करना है, कैसे करना है, क्या क्या ऑप्शन है। तो हम लोग EDELWEISS के ये ऐप से आईपीओ अप्लाई कर सकते हैं। आईपीओ अप्लाई हम लोगों का अकाउंट नहीं भी होगा तब भी हम लोग कर सकते हैं एज ए गेस्ट, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पहला जो यहाँ पे दिख जाएगा कि एसएमई और मेन लाइन आईपीओ। तो मेन लाइन आईपीओ का टिक जो होगा वो ब्लू कलर का रहेगा, एसएमई का वो ग्रीन कलर का रहेगा। तो कोई भी आईपीओ जो होगा वो आईपीओ यहाँ पे आप डायरेक्टली ऑनगोइंग, अभी तो कोई नहीं चल रहा है आईपीओ, अगर आपको रहेगा तो वो आपको यहाँ से दिख जाएगा। दिखने के बाद आपको यहाँ से स्टेटस एज अ गेस्ट भी आप कर सकते हो, ठीक है। बट इसके लिए आपको यूपीआई आईडी रहना कंपलसरी है। विदाउट यूपीआई आप यहाँ से आईपीओ अप्लाई नहीं कर पाओगे। आफ्टर आईपीओ एप्लीकेशन आप यहाँ पे आपका ऑर्डर बुक चेक कर सकते हो, ठीक है। कि जैसे कि यहाँ पे आप देख पाओगे कि एक, एक डेमोस्ट्रेशन यहाँ पे किया गया रखा हुआ है, कितना क्या बीट क्वांटिटी था, क्या प्रोसेस है, एप्लीकेशन इनिशिएट हुआ था, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था, यूपीआई ऑथेंटिकेशन हुआ था, एप्लीकेशन एक्सेप्ट भी हो गया था, ठीक है। तो ये आपका इसी ऐप से आप कर पाओगे एप्लीकेशन, ठीक है। इसके बाद आता है आपका एनसीडी। जो भी ऑनगोइंग एनसीडी आपका चलता है, जैसे कि रिसेंटली आपको मालूम होगा कि EDELWEISS का रिसेंटली एक एनसीडी चल रहा था जो 23 तारीख को ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को क्लोज हुआ है, तो वो इस ऐप के थ्रू ही हो गया था। कोविड सिचुएशन से पहले हम लोग मैक्सिमम देखते थे कि एनसीडी अप्लाई करने के लिए हम लोग को फिजिकल फॉर्म साइन करना पड़ता था, और उसमें भी प्रॉब्लम ये रहता था कि सिग्नेचर मिसमैच एंड इसका प्रॉब्लम या सिग्नेचर का डिफर्ड होने का बहुत सारे प्रॉब्लम हुआ करता था। तो इसमें भी आप एनसीडी यहाँ से अप्लाई कर पाओगे, not only EDELWEISS, आप किसका भी एनसीडी अगर लाइव चल रहा होगा वो आप अप्लाई कर सकते हो थ्रू यूपीआई आईडी। और इसमें भी सेम है, अपना ऑर्डर बुक जो है आप यहाँ पे चेक करके काम कर सकते हो। तो एट ए टाइम अगर मैं आपको बोलूँगा कि आप एक प्लेटफॉर्म से आप अपने वॉच लिस्ट को देख पाओगे, अपना अच्छे से पोर्शंस को देख पाओगे, कौन से कौन से इंडस्ट्रीज आपको चाहिए, इन्फॉर्मेशन भी आपको आपका चाहिए तो अपना वॉच मार्केट में मतलब सेकेंडरी मार्केट में equity, derivative, commodity, mutual fund आपको दिख जाएगा। प्राइमरी मार्केट पे आईपीओ, एनसीडी आपको दिख जाएगा, ठीक है। इसके बाद आता है स्क्रीनर्स। जैसे EDELWEISS ने प्री डिफाइंड कुछ स्क्रीनर्स बना के रखा है अपने इन्वेस्टर्स, क्लाइंट और जो प्रोस्पेक्ट इन्वेस्टर्स हैं या जो नॉर्मल लोग हैं उनके लिए भी। <clears throat> इसमें आपका जो स्क्रीनर सेट किया हुआ है, इसमें अगर आप मैं पॉजिटिव ब्रेकआउट में क्लिक करूँगा ठीक है, इसमें आपको दिखने को मिलेगा कि निफ्टी 500 में 10 डी ए में के हिसाब से ये सेट किया गया है। तो आप इसमें चेंज कर सकते हो 10, 20, 50, 100 या 200 डी एम ए के हिसाब से आप लगा सकते हो, जिसमें पॉजिटिव ब्रेकआउट दिख रहा है आपका। ये आप एन एस सी में है, आप बी एस ई में चेक कर सकते हो। इसका रेजिस्टेंस <clears throat> के हिसाब से भी अगर आप चेक कर सकते हो, R one, R two, R three के हिसाब से कि आप चेक कर सकते हो। सेम विथ आप कोई भी स्क्रीनर या कोई भी फिल्टर को आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो और उसका डिटेल्स आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। इसके बाद आता है आपका रिसर्च कॉल्स। EDELWEISS के जो इन हाउस रिसर्च होते हैं वो फ्री रहते हैं, उसके लिए आपका अकाउंट या उसका आपको कोई परचेज नहीं करना पड़ता है, ये कम्प्लीटली फ्री है। आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो या EDELWEISS का जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot Edelweiss dot in, यहाँ पे जाके भी आप EDELWEISS के रिसर्च आप यूज़ कर सकते हो। तो हालांकि EDELWEISS के रिसर्च के तीन तरीके के कॉल रहते हैं, शॉर्ट टर्म, मिड टर्म और लॉन्ग टर्म। तो शॉर्ट टर्म के जो कॉल रहते हैं EDELWEISS के, वो एक से दो <clears throat> एक दिन से दो वीक के बीच में रहता है। मिड टर्म का आपका एक से तीन महीने के बीच में रहता है और लॉन्ग टर्म का मोर देन अ ईयर रहता है। तो मैं अगर आपको यहाँ पे मैं अगर लॉन्ग टर्म यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो लॉन्ग टर्म क्लिक करने के बाद <clears throat> मुझे यहाँ से दिख गया कि यहाँ पे इतने सारे स्टॉक के रिकमेंडेशन है। तो अगर सपोज मैंने जीएनए को मैंने क्लिक किया यहाँ पे, तो जीएनए का जो कॉल यहाँ पे है क्यों है, ठीक है, उसका कोई रिपोर्ट होगा, कोई रीज़न होगा, कुछ तो होगा, वो अगर अपने को चाहिए तो उसको लिए रीड रिपोर्ट समरी आपको समरी अगर आपको चाहिए तो आप यहाँ पे समरी ऑप्शंस पे आप क्लिक करके उसका एक छोटा सा समरी आप चाह देख सकते हो। अगर आपको पूरा रिपोर्ट डाउनलोड करना है, डाउनलोड आप कर सकते हो, और अगर आप चाहो तो रिपोर्ट पढ़ने के बाद डायरेक्टली यहाँ से आप बाय भी कर सकते हो। तो यहाँ से हम लोग रिसर्च से क्या देख रहे हैं हम लोग कि ये डिटेल्स आपको मिल गया। सेम विथ डेरिवेटिव, डेरिवेटिव में भी आपका जो रिकमेंडेशंस आते हैं वो यहाँ पे डिटेल्स में अवेलेबल है, वो आप चाहो तो यहाँ से आप देख सकते हो। सेम विथ द करेंसी, ठीक है। इसके बाद आता है आपका न्यूज़ टैब। न्यूज़ टैब में यहाँ पे काफ़ी अलग-अलग तरीके के न्यूज़ रहता है। एक तो ऑल न्यूज़ है जो लाइव न्यूज़ आपका दिख रहा है। तो अभी अगर आप देखोगे जस्ट now 9:56 हो रहा है रात को, तो आपका इस टाइम पे अगर आपको देखोगा का आपका लाइव न्यूज़ जो यूएस इंडिया रिलेशनशिप के ऊपर है वो भी आ गया, कोरोना कर्फ्यू के ऊपर भी आ गया है यहाँ पे बहुत सारे जगह पे। तो ये लाइव न्यूज़ जो है आपका यहाँ पे ये दिख जाएगा। रिजल्ट बेस्ड न्यूज़ अगर आपको चाहिए होगा अलग से वो भी आपको दिख जाएगा। ब्लॉक डील्स के ऊपर चाहिए वो भी आपको अलग से मिल जाएगा। इक्विटी के लिए चाहिए वो भी अलग से मिल जाएगा। मतलब एक न्यूज़ का सेग्रीगेशन। तो मुझे सिर्फ अगर रिजल्ट बेस्ड न्यूज़ देखना है तो मैं सिर्फ यहाँ पे रिजल्ट बेस्ड न्यूज़ आपको यहाँ पे चेक कर सकता हूँ, वहाँ से आपको मुझे मिल जाएगा। यहाँ पे ब्लॉक डील्स रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए वहाँ पे आपको मिल सकता है मुझे। अगर मुझे आपको ग्लोबल इन्फॉर्मेशन चाहिए ग्लोबल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा आपको। फिक्स्ड इनकम चाहिए तो फिक्स्ड इनकम रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा आपको। तो न्यूज़ का भी सेग्रीगेशन जो काफ़ी वाइटल है, मतलब एट ए टाइम अगर आपके पास 100 न्यूज़ एक के बाद एक आ रहा है, कौन सा कौन सा कैटेगरी में है, अगर आपको वो पता चल जाता है तो वो काफ़ी हेल्पफुल रहता है आपका।
तो न्यूज़ के बाद आता है चार्टिंग, जो बहुत इंपॉर्टेंट है एज अ ट्रेडर। तो कोई भी स्टॉक अगर मैं टिक क्लिक करता हूँ यहाँ पे, सपोज टाटा स्टील का एक लिया हुआ है तो मैं टाटा स्टील में क्लिक करता हूँ तो ये इसका चार्टिंग यहाँ पे खुल गया है, ठीक है। चार्टिंग खुल जाने के बाद अगर मैं यहाँ पे ऊपर थोड़ा सा जहाँ पे मंथली लिखा हुआ है वहाँ पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो उसमें यहाँ पे चार्ट टाइप्स कौन से कौन से अवेलेबल है वो यहाँ पे आ जाएंगे। आप कोई भी चार्ट यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। उल्टा आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक मिनट, तीन मिनट, पाँच मिनट, पंद्रह, तीस मिनट, एक घंटा, एक दिन, एक वीक और एक मंथ का यहाँ पे चार्ट का टाइमिंग है। टेक्निकल स्टडीज़ भी आपको यहाँ पे बहुत सारे टेक्निकल स्टडीज़ हैं, आप ये टेक्निकल स्टडीज़ इस्तेमाल कर सकते हो अपने चार्ट के लिए। आप चाहो तो ड्रॉ भी कर सकते हो, इवेंट्स के हिसाब से भी आप कर सकते हो और नीचे आपका टेम्पलेट है वो टेम्पलेट भी आप अपना सेट कर सकते हो, उसके हिसाब से भी आप चार्ट को ऐसे छोटा और एक्सपेंड भी कर सकते हो। आप करने के बाद आप ये चाहे तो आप अपना सेव टेम्पलेट कर सकते हो, शेयर कर सकते हो इसमें, ठीक है। तो ये था आपका चार्टिंग टूल जो काफ़ी हैंडी है। आप देख सकते हो, ये चार्टिंग टूल को इस्तेमाल कर सकते हो अपने ट्रेड के लिए, अपने इन्फॉर्मेशन के लिए, आपके बेटर ट्रेड रिजल्ट्स के लिए, ठीक है। आफ्टर that charting अगर हम लोग नेक्स्ट ऑप्शन देखें यहाँ पे टूल्स, टूल्स में अगर अपने को जाना है तो यहाँ पे अपने को ऑप्शन कैलकुलेटर मिल जाएगा। ऑप्शंस के वैल्यूज़ के हिसाब से यहाँ पे अगर मैं एडिट ऑप्शन पे जाता हूँ तो अंडरलाइन फ्यूचर्स जो भी है यहाँ पे चेंज करके मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ। सेम what if analysis भी चाहिए तो मैं यहाँ पे एडिट करके अपना एनालिसिस कर सकता हूँ, ठीक है। <clears throat> मार्जिन फाइल्स काफ़ी वाइटल है, मार्जिन को रिलेटेड जो ट्रेडर्स हैं जो ट्रेड करते हैं रेगुलरली उनको मालूम होगा कि ट्रेड में मार्जिन कितना मायने रखता है आपका। तो मार्जिन फाइल भी जो है वो हमेशा हम लोग नॉर्मली क्या होता है कि हम लोग का जो आरएम रहता है या नॉर्मल जो <clears throat> हम लोगों का ट्रेड को देखते हैं या गाइडेंस रहता है, जो वेल्थ के लिए भी जो गाइडेंस या जो भी वेल्थ मैनेजर्स रहते हैं या जो रिलेशनशिप मैनेजर रहते हैं उनके ऊपर हम लोग को पूछना पड़ता है कभी कभार क्या मार्जिन है। तो यहाँ पे किसी को आपको पूछना नहीं है, आप कोई भी आपका जो स्क्रिप्ट है उसका जो मार्जिन है वो आपको मिल जाएगा, वो भी intraday, collateral, F M T F, F N O, currency margin, M C X और एन सी डी एस के मार्जिन अलग अलग है। तो मुझे क्या क्या डिटेल्स है मुझे किसी को पूछना नहीं है, मेरे पास ऑलरेडी डेटा अवेलेबल है, मैं यहाँ से ही चेक कर सकता हूँ। मार्जिन फाइल के बाद अगर हम लोग देखें यहाँ से आपका मार्जिन कैलकुलेटर भी मिल जाएगा, आप अपने हिसाब से मार्जिन कैलकुलेट भी कर पाओगे और उसके हिसाब से अपना काम कर भी सकते हो, ठीक है। तो ये थे आप लोगों के लेफ्ट हैंड साइड में ऑप्शंस, और लेफ्ट हैंड साइड में ये ऑप्शंस है, ये ऑप्शन आपका विदाउट लॉगिन मैंने दिखाया, विदाउट लॉगिन पे ये सब चीज़ें आप सेट कर सकते हो। और एक चीज़ जो <clears throat> है आपका विदाउट लॉगिन हम लोग इजीली कर पाएंगे वो है वॉच लिस्ट। नीचे आपका तीन ऑप्शन है, मार्केट, मार्केट में अगर आप क्लिक करोगे यहाँ पे तो आपको इक्विटी वाले ऑप्शंस पे लेके जाएगा। ट्रेड तो आपको मालूम ही है, आपका अगर ट्रेड प्लेस करना है तो ट्रेड के लिए आपको ऑप्शन क्लिक करना पड़ेगा, वॉच लिस्ट। तो ये हो गए आपके वॉच लिस्ट।
ठीक है, अब यहाँ पे आप वॉच लिस्ट कैसे क्रिएट करोगे, ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको वॉच लिस्ट क्रिएट करने का। ठीक है, यहाँ पे मैंने जैसे ही यहाँ पे जो तीन डॉट हैं वहाँ पे मैंने क्लिक किया, वहाँ पे आपको दिख रहा है क्रिएट न्यू। ठीक है, मैंने क्रिएट न्यू किया, नाम दिया यहाँ पे सपोज आपका यहाँ पे my view. ठीक है, आ, कौन से कौन से डुप्लीकेट मुझे करना है, निफ-, निफ्टी फिफ्टी है, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी है, निफ्टी फिफ्टी के ऊपर है, निफ्टी फिफ्टी में मैं प्रोसेस किया यहाँ पे। ठीक है, निफ्टी फिफ्टी में मेरे पास व्यूज़ जो है यहाँ पे सेव कर दिया ऐसे, वॉच लिस्ट my view पे आ गया यहाँ पे। ठीक है, ये हो गए मेरे निफ्टी फिफ्टी के वॉच लिस्ट। ठीक है, अभी निफ्टी फिफ्टी के में यहाँ पे मैंने जो वॉच लिस्ट सेट किया है बाय डिफ़ॉल्ट, वहाँ पे मुझे अगर कोई स्टॉक चाहिए, जैसे कि मान लीजिए मुझे यहाँ पे कोई भी स्टॉक, यहाँ पे आप मान लो कि यहाँ पे मुझे अगर चाहिए होगा डीमार्ट को चाहिए होगा, ठीक है, एनएससी, ठीक है, save watch list, symbol my view में यहाँ पे आपका ऐड किया गया। तो कैसे मैंने यहाँ पे आपका वॉच लिस्ट क्रिएट किया यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे मैंने गया, ठीक है, view my present watch list, यहाँ पे मैंने सबसे पहले क्रिएट न्यू पे गया। क्रिएट न्यू पे करने के बाद मैंने एक नाम दिया, यहाँ पे नाम को सिलेक्ट किया, प्रोसेस में गया। आप चाहो तो एक एक करके भी स्टॉक आप यहाँ पे सिलेक्ट करके भी डाल सकते हो आपका वॉच लिस्ट। ठीक है, सक्सेसफुली एडेड टू अर्पण। देखिए यहाँ पे एक एक करके मेरा वॉच लिस्ट यहाँ पे ऐड हो जा रहा है। My view मैंने किया था, अर्पण पे मैं गया। ठीक है, यहाँ पे एडिट ऑप्शन में मैं फिर से जा सकता हूँ, अर्पण पे एडिट ऑप्शन पे मैंने चला गया। एडिट ऑप्शन पे जाके मैंने यहाँ पे देख लिया कि मैंने यहाँ पे कौन से कौन से स्टॉक पे यहाँ पे ऐड ऑन किया हुआ है, मैं सेव कर लिया या नाम चेंज कर लिया। ठीक है, ठीक है, तो ये हो गया आपके वॉच लिस्ट। यहाँ पे आपके जो होल्डिंग्स है वो भी आपको दिख जाएगा, बट उसके लिए आपको लॉगिन करना पड़ेगा। नॉर्मली निफ्टी फिफ्टी के जो वॉच लिस्ट होता है वो बाय डिफ़ॉल्ट रहता है, और निफ्टी हंड्रेड के जो वॉच लिस्ट है वो बाय डिफ़ॉल्ट आपका रहता है। तो ये था आपका ओवरऑल, ओवरऑल आपका ट्रेड का EDELWEISS MOBILE TRADER APP जो है उसका डेमोस्ट्रेशन विदाउट लॉगिन। तो I think आपको, अ, ये डेमोस्ट्रेशन से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा या इन्फॉर्मेटिव मिलेगा। तो कोई भी दिक्कत है या कहीं पे भी अगर आपको प्रॉब्लम है, आप एक बार अपने जो हेल्प डेस्क है EDELWEISS में वहाँ पे आप रेफ़र कर सकते हो, या आपके जो अगर आपका अकाउंट EDELWEISS में है या EDELWEISS में आपका जो आर एम है उसके साथ आप कंसल्ट कर सकते हो, वो आपको बहुत बेटर चीज़ों को गाइड कर पाएगा, यहाँ पे वो आपको गाइड कर देगा तो आपका और अच्छा रहेगा। नेक्स्ट वीडियो पे हम लोग ये बात करेंगे कि EDELWEISS को लॉगिन करने के बाद और क्या-क्या फीचर्स और क्या-क्या एक्स्ट्रा एडिशन हम लोग कर पाते हैं। ठीक है, okay, bye, good night, stay safe, stay home.